तो आज की इस वीडव में हम सब सीखने वाले हैं कि अगर आपका लेप्टॉप या फिर आपका डेस्टॉप बहुत स्लो कारि करता यानि किकाम करता है और हैंग करता है दो दोसतों आप लोग उसे कैसे फास्ट करेंगे यानि कि दोस्तो आप लोग अपने laptop या PC computer में बिंडो को कैसे update करेंगे ठीक है दोस्तो अगर आप लोग market में जाते हो अपना बिंडो update कराने के लिए अपने laptop या PC में तो दोस्तो लगबग वहाँ पर आपको 300-300 रुपे च्यार्ज देना होता है लेकिन दोस्तो आज हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे आप सिर्फ एक pin drive या फिर एक cash sheet के जरिये अपने laptop या PC को फार्मिट कैसे करेंगे तो चलिए दोस्तो हम आपको बताते हैं कैसे फार्मिट करते हैं laptop को फार्मिट करने के लिए आपके पास एक pin drive होना चाहिए यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एक pin drive यहाँ पर आल्रेड हमारे पास है दोस्तो इसे आपको bootable कराना होता जो कि आप market से करा सकते हैं laptop को off कर देना है ठीक है तो चलिए दोस्तो हम लोग अपने laptop को off करेंगे उसके बाद keyboard पर आएंगे यह देखिए दोस्तो यह जो लिख्या है ESC इसको आपको प्रेज करना है ठीक है लेकिन उससे पहले आपको अपने laptop को on करना होता है ठीक है दोस्तो लेपटॉप में pin drive लगाने के बाद आपको अपने laptop को on करना है और उसके बाद जो अपको यहाँ पर मिलता है सबसे उपरगा बटन इसको प्रेज करना है ठीक है इसको दोस्तो ऐसे प्रेज करते रहना है आप ऐसे जैसे प्रेज करेंगे तो आपके सामने एक नया option आ जाता है अब दूस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके लिप्टॉप पे कुछ इस परकार का इंटरफेस ओपिन हो जाता है ठीक है अब दूस्तों यहाँ पर आपको F9 को प्रेस करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे नोटी बुक हाट ट्राइब ठीक है उसके बाद इंटरफेस डिवीडी से आप पारमेट कर रहे हैं तो आपको दूसरे नमपर पर क्लिक यहाँ पर आजाना है देखें द्यारखना आपको इससे प्रेस करके आना है ठीक है तो यहाँ पर आप देखिए दोस्तों आपको आजा से खेंजाय करके पार इससे पहले कमईघाइब यहाँ पर क्लिक करना है उसके बद यहाँ आपको इस्टालनाव के आप स्टालनाव इस्टाल नाव के option पर क्लिक करता है तो यहाँ पर देखेंगे setup is starting ठीक है अपने यहाँ पर लगबग 10 से 15 सेकंड का वेट करना होता है अब दूस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले यहाँ पर आना है करना है उसके बाद आपको निश्ट के बटन पर क्लिक करना है जैसे निश्ट के बटन पर क्लिक करते हैं तो आपको सबसे नीचे custom advanced का option पर क्लिक करना है दोस्तों यहाँ से आप अपने डिस्क को जो भी drive है आप यहाँ से फार्मेट कर सकते हैं डिलीट कर सकते हैं उसके के आयां पर किसी पर लिक करने के आपको कि क्लिक करना होता है यहां पर आप देखेंगे इंस्टालिंग बिंडोज को आप्शन आ चुका है अब दूस्तों यहां पर आपको लगवग है आदे घंटे से 15 मिनिट का वेट करना है यह जो सब परसेंट होगा यहां पर जितने भी तो सब सब परसेंट होगे ठीक है उसके बाद दूसर जब यह बिंडोज अपडेट होता है तो आपको हम आगे के पर्शेश बताते हैं ठीक है यहां पर आप देख सकते हैं जैसे ही सब परसेंट वहाँ पर कम्प्लीट होता है आप सब लोगों के सामें कुछ इस फरकर का एंटरफे और दस्तो आप लोग पासवर्ड की शेट कर सकते हो यह अब दåस्तो हम पासवर्ड नहीं रखना चाहते हैं तो हम यह आप नेस्ट की बेटन के प्लिक करेंगे ऊफ निष्कर और ऑप यह आपस मुछेर आता प्रजा है ओप्टिवू अप्डेट आ्या या पर यह आप लोग यहां से अपने टाइम जोन को सोते उसके बाद आप निश्ट के बटन पर क्लिक करेंगे जैसे दोस्तों आपंडेश्ट के बटन पर क्लिक करते हैं आप देखेंगे तो दोस्तों यहां पर आपका हो चुगा हां ठीक है दोगो कंदे यहां पर आप देख सकते हैं आप लोगों का लेपटाप एकदम दूस्तों हो चुछजिए Windows 7 में ठीक है तो जैसे के दोस्तों हमने आपको दिखाया था कि यह से पहले यह Windows 10 था ठीक है तो हमने इसे Windows 7 में कर दिया अब यह laptop मारा इतना नूँ हो चुका है कोई भी वायरिस नहीं है ठीक है ना है दोस्तों इसमें कोई application है ठीक है तो इसमें दोस्तों आपको अभी क्या करना है इसमें दोस्तों a drive डालना होते है ठीक है जिसीक दोस्तो a drive आपको internet से भी डाल सकते हैं अगर आपके पास कोई pack है दोस्तों आप उससे भी डाल सकते हैं ठीक है तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से ही आपको कहीं पर भी जाने की आवस्यक्ता नहीं हुई, आप अपने घर पर ही बैठे ही, अपने सिर्फ एक पेंडराइब के मदद से अपने लिप्टॉप को पिंडों में अपडेट कर दिये हैं, ठीक है, तो दोस्तों कुछ इस प्रकार क अपने वीडियो अगर आप लोग देखना पसंद करते हों तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ में बेल नोटी पीज़न को जरूर प्रेस करना